Hello guys welcome back to my channel video future में आपका स्वागत है guys next day's tutorial में भी आपका स्वागत है guys ठीक है तो आज हम देखेंगे links okay हम हमारी जो page हमने last video में हमने बनाया था जो page है हमने उसे directly path पे जाके route करके हमने देखा था यह link simply मैं बोलू तो link करवाएंगे page को और यह कैसा की जाती है यह वाली routing कैसी की जाती है यह router कैसा यूस किया जाते है यह सारी चीज़ आज आप सिखोगे ठीक है तो जाधा time waste नहीं करते बहुत simple वीडियो और easy वीडियो और छोटा वीडियो भी रहेगा जो हमारी जो app है run हो रही है मैं ब्राउजर में open करके भी बता देता हूं यह देखो hello guys welcome all of you let's create another video ठीक है तो बना देते another video तो यहां पर मैं नीचे आता हूं यह देखो हमारी जो main है main file के अंदर ही मैं आपर एक button बना देता हूं ठीक है जब भी button बनाना होगा तब क्या करन यह run हो रहा है तो हमें यहां पर थोड़ा client side client side पर भी behave करने के लिए हमें next.js के अंदर क्या करना पड़ता है उस page के अंदर क्या करना पड़ता है उपर हमें यहां पर mention करना पड़ता है कि use client ठीक है यह client side इसके अंदर client side से related भी कुछ code है जो हम दिखाना चाते use करना चात तो इसके लिए यहां पर हमें ऐसा टाइप कर दो मतलब इस कोड को इस कोड को ऐसा बिहेव करने के लिए तोड़ा acceptance दे दो ऐसा हम बता दे थे ठीक है तो simple सा simple way में बोले तो यहां पर ना client से रिलेटर कुछ भी चीज है यहां पर करने के लिए आपको यह वाली लाइन अड़ करनी पड़ेगी next.js के अंदर हो कि तभी यहां पर इसके अंदर ही कुछ चीज हो कि कुछ कोड होगा जो क्लाइंट सेड में बहेव करेगा अंदर मैं पर इक चीज में बताना चाहता हूं यह आपर क्या करने वाली कि हम यहां पर यह चुछ गुषना है अंदर जाना है बराबर तो वह चीज यहां पर मुझे मैंशन करनी एक और चीज मैं यहां पर बताना चाहूंगा यह देखो हम यहां पर ना जब भी यहां पर यह ऐसी कुछ routing हम करते हैं तब यहां पर हमें एक next.js के अंदर आपको एक router mention करना होगा इंपोर्ट करना होगा एक internal module है उसके बिना आपका कुछ काम हो गई ही नहीं तो सबसे पहले मैं आपर उसे mention कर लेता हूं और मैं बता देखना राउटर और इकोल्स टू यू आपर हमें यूज राउटर यहां पर mention करना होगा गाइस ठीक है यह देखो router हमें mention करना होगा यह दो को router mention करते वग यहां पर next.router आ रहा है next.navigation आ रहा है तो अच्छे से आपको navigation पर क्लिक करना है ठीक है तो suggestion वाला जो import का भी यह line आ गई है कि हम यहां से import करें internal build को okay internal build method को okay जो already रहता है हमारे इस next.js के अंदर ठीक है तो अभी यहां पर हम आगे बढ़ते हैं और यहां पर मैं बताने वाला था कि complete पूरा code यहां पर mention करूँगा मैं आपर router.push क्लिक करूँगा I mean type करूँगा ताकि यह जो ह इस पेज में चले जाए navigate होके हम चले जाए ठीक है तो router यहां पर mention करना ही पड़ेगा तभी तो हमने आपर import करके भी उसे लिया है तोड़ा सच्छे से में इसे clear करके नीचे डाल देता हूँ क्योंकि वह method जैसा तोड़ा root behave तो करे वरना फिर syntax error आ जाएगा okay तो अभी यह यहां पर मैं यहां पर slash about page सबसे पहले करते ओके तो और यहां पर मैं लिक दूँगा click here click here for about page ऐसा हमें डाल देता हूँ अच्छे से okay तो अभी मैं यहां पर save कर दिया तो अभी हम directly browser के अंदर जाते हैं यह यहां पर नीचे आ गया click here for about page जैसी मैं आपर इसमें click करूँगा तो यह देखो हमारी this is about page यहां पर click होकर open होकर खुल चुकी है अभी यहां पर this is about page के अंदर भी हम यहां पर सेम चीज़े कर देते काम करते सेम चीज कर देते इसको मैं directly ले जाता हूँ copy करता हूँ और यहां पर मैं paste कर देता हूँ इसके नीचे हम यहां पर दे देंगे home page और यहां पर मैं लिख दूँगा click here for homepage ठीक है तो home page के लिए मैं डाल दूँगा ताकि वहां से भी तोड़ा navigate हो जाए बड़ यहां पर हमने यह जो चीज़े हैं यह सब हमने डाला नहीं है इसे भी हम copy paste कर देंगे का गई यहीं पर है हम यहां पर copy paste करके मैं यहां पर डाल देता हूँ वरना फिर यह जो code जो हमारी यह complete वक्त नहीं होगी और एक और चीज़े हैं यहां पर import भी करना होगा यह चीज़े भी बहुत ज्यादा important है मैं यहां पर सीधा copy paste वाला काम कर रहा हूं guys आपको दीख रहा होगा अच्छे से थोड़ा RC पना कर रहा हो बड़ ठीक है बड़ आपको यहां पर समझ में तो आ ग इंपर शर्ष कर क्योंद बूसे यहां पर बहुता है को यह इसंटा शर्ष कर वाल दो बड़ करें कहीं हाँ रही तो इसको अच्छे से मैं यहां पर देता हूं यूं करता हूं को आपको बापए करने का नतीजा देख रहे हूं अप ठीक है यहां पर engage ऍटर्ष करके अब और फिर अब सही है guys, okay तो अभी मैं save करता हूँ, नीचे अच्छे से compile करके आ गया है अभी और यहाँ पर से error जो है, error शायद अभी भी नहीं हटा है ठीक है, तो थोड़ा wait करते हैं हम यहाँ पर यह देखो add use client array guys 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 यहाँ पर हमें use client भी तो add करने होगी, मैंने उस चीज़ को ध्यान नहीं दिया क्योंकि हम यहाँ पर button डाल रहे, client वाला event यहाँ पर हम कर रहे client वाली चीज़े हरकते यहाँ पर कर रहे तो client यूज़ करना ही पड़ेगा ठीक है तो अब सही है guys अभी यहाँ पर यह जो error है हट चुकी है click here to मैं अच्छे से ध्यान नहीं दे रहा था तो hopes हो कि आप ध्यान दिया करो guys ऐसी हरकते ऐसी चीज़े बार-बार होए ना simple चीज़े है चोटी सी चीज, चोटी सी एक line के वज़े से word के वज़े से a column के वज़े से भी हो सकता है semi column के वज़े से भी 닌ई है तो click here to homepage माझ में home page ने आगए वाफी से about page में जा रहे about page से हो तो यही चलता रहा, दिख रहा होगा आपको अच्छे से, तो अभी मैं आपर क्या करता हूँ, इसको मैं सीधा अच्छे से मैं copy paste करता हूँ, और contact page में जाता हूँ, यहाँ पर भी मैं home page का बना देता हूँ, तो यहाँ पर भी कोई दिक्तत नहीं आनीचे हमें, और क्योंके contact page का भी यहाँ पर हम देने वाले हैं अच्छे से, तो यह देखो, यह वाली जो line है, जो मैंने यहाँ पर दी है, हमारी about page के अंदर, वही line मैं आपर copy paste कर दूँगा, हमारे contact page के अंदर भी, ठीक है, तो अच् में बहुत अच्छी knowledge हो, बहुत अच्छा, आप experience ले लिये हो, तो copy paste करने की कोई गुंजाइश नहीं है, कोई भी डर नहीं है, ठीक है, बिंदाज आप कर सकते हो, आपको यह पूरा logic, यह पूरा खेल समझ में आ रहा है, तो आप यह चीज बहुत अच्छे दिकर सकते हो, अब मैं home page में भी इसे मैं बना देता हूं, और यहां पर मैं दे दूँगा about के जगा contact, okay, contact दे दूँगा, और यहां पर मैं लिक दूँगा, click here for contact page, okay, सारी चीज है यहां पर complete हो चुकी है, अब मैं save कर दे रहा हूं, और यह भी हो गया, यह भी हो गया, अभी अच्छे से यहां पर routing कर दिये, पुरा router यूज़ कर गये, अच्छे से यहां पर हमने सारी चीज़े link करवा दिये, navigate करने के लिए, यह देखो, about page में जा रहा हूं, home page में, I mean about page में आ गया, फिर click करने पर home page में वापिस आ गया, फिर click here to contact page, contact page, हां, ठीक है, contact page भी खोल गया, click here to home page, तो सारी चीज़े अच्छे से work कर रही है, यह बहुत अच्छे से आपको भी समझा होगा, actually यहां पर router कैसे use हो रहा है, last video में आपने basic routing देखा था, यहां पर हमने complete routing देख ली है, बहुत सी चीज़े है, routing related, तब आपको अच्छे समझेगी, routing actually होती ही क्या है, बहुत अच् क्लाइंट की जगा, use कहीं, कुछ और ना type कर ले आप, ठीक है, तो ध्यान दिया करोगा, इस ओक है, तो वीडियो को यहीं पर मैं खतम करना चाहूँगा, खतम करने से पहले एक ही चीज़ बोलोगा, वीडियो को like करना, share करना, चैनल को subscribe करना, ठीक है, तो चैनल को subscribe कर देन और Instagram भी follow कर देना, बहुत सी चीज़े हैं, अतरंगी अतरंगी चीज़ें Instagram पर, सब coding related ही है, ठीक है, तो मिलते अगले वीडियो पर, तब तक के लिए goodbye,